Hello everyone and welcome back to Pharmacy India. आज के इस क्लास में जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि Pharmacy India ने स्टार्ट करा है वन शॉट सीरीज, उसी में आज हम बायोकेमिस्ट्री का ये जो, अ, टॉपिक है विटामिन्स, इसको कंप्लीट करने वाले हैं। देखिए, पढ़ने के लिए तो बहुत सारी चीजें होती है चैप्टर के अंदर, लेकिन हमें, अ, स्मार्टली पढ़ना होता है कि हमें ये पता होना चाहिए कि क्वेश्चन कहाँ से बन सकता है। वही चीज आज हम इस क्लास के अंदर डिस्कस करेंगे। जो टॉपिक इंपॉर्टेंट है, है ना, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से किस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं, सारी चीजें डिस्कस करेंगे आज के इस क्लास में। चलिए शुरू करते हैं। विटामिन्स आपका चैप्टर। सबसे पहली चीज वो ये है इसके क्लासिफिकेशन, किस तरीके से इसको क्लासिफाई किया जाता है ये आपको पता होना चाहिए। और उसके बाद हर एक विटामिन को धीरे-धीरे करके सारे विटामिन के सोर्स, उनसे होने वाली बीमारियां और क्या उनका नाम है, ये सारी चीजें आप जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्लासिफिकेशन के अंदर विटामिन्स को हम दो भागों में डिवाइड करते हैं, दो पार्ट्स में डिवाइड होता है। सबसे पहला है वाटर सोल्यूबल। क्या होते हैं वाटर सोल्यूबल? नाम से आप सभी लोग जान रहे होंगे। वाटर सोल्यूबल यानी जो विटामिन्स पानी में आराम से घुल मिल जाएं, उनसे दोस्ती कर लें, वो होते हैं water soluble vitamins which are that are easily soluble in water. आपकी बॉडी में, आ, पानी होता है, फैट्स होते हैं, बहुत कुछ होती है, ठीक है। अब विटामिन को ये ढूंढना है कि पानी कहाँ है, मिक्स होगा पानी के थ्रू आपकी बॉडी के अंदर वो अब्जॉर्ब होता है। ये होते हैं आपके vitamin soluble, sorry water soluble vitamin. दूसरे होंगे फैट सोल्यूबल विटामिन। इनको घुलने मिलने के लिए, इनको आपकी बॉडी के अंदर सर्कुलेट करने के लिए फैट की जरूरत होती है। तो हम कह सकते हैं कि they need, they need fats या फिर lipids to get absorbed, to get absorbed. ये चीजें याद रखिएगा, ठीक है। जरूरी दोनों है, चाहे वो वाटर सॉल्यूबल हो चाहे वो फैट सॉल्यूबल हो, दोनों इक्वली इंपॉर्टेंट होते हैं। चलिए वाटर सॉल्यूबल की बात करें तो अगेन ये भी दो पार्ट में डिवाइड होता है। पहला है नॉन बी कॉम्प्लेक्स और दूसरा होता है B complex. Non B complex में सिर्फ एक ही आएगा, वो है सी, विटामिन सी, जिसको आप, अ, सिट्रस फ्रूट से ले सकते हैं। मतलब बहुत सारे इसके, बहुत ही सारे, बहुत सारे इसके सोर्सेस होते हैं। और दूसरा है बी कॉम्प्लेक्स। जो बी विटामिन होता है उसके काफी तरीके के आपके विटामिन पाए जाते हैं। बी के जो सब टाइप्स हैं वो बहुत तरीके के होते हैं।
बी कॉम्प्लेक्स को अगेन आप दो पार्ट में डिवाइड करते हो। सबसे पहला होगा जो एनर्जी रिलीज करते हैं, यानी एनर्जी रिलीजिंग, जिसके अंदर आते हैं बहुत सारे, ठीक है। आपके टोटल विटामिन में से दो को छोड़कर सारे जितने विटामिन आएंगे बी कॉम्प्लेक्स वाले सब आएंगे आपके एनर्जी रिलीजिंग के अंदर। बी वन यानी थायमीन, बी टू यानी राइबोफ्लेविन, बी थ्री यानी नियासिन, ठीक है। बी फाइव बी फोर तो होता नहीं है। बी फाइव होता है आपका pantothenic acid, then B six and B seven. B six is pyridoxine, इसको थोड़ा सा उल्टा कर लीजिएगा। बी सिक्स है pyridoxine and B seven is biotin. तो ये जो आपके विटामिन है ये आएंगे एनर्जी रिलीजिंग में, यानी इनसे एनर्जी रिलीज होती है। जब हम खाते हैं ना इनको, जब अब्जॉर्ब होते हैं तो वहां से एनर्जी रिलीज होगी, ठीक है। दूसरे जो होंगे वो है हीमोपोएटिक, यानी कि आपकी बॉडी के अंदर जो प्रोसेस चल रहा होगा हीमोपोइसिस, उसमें हेल्प करने वाले होंगे हीमोपोएटिक, ब्लड से रिलेटेड होंगे कहीं ना कहीं। दो विटामिन होते हैं, एक तो B nine that is folic acid and B twelve that is cyanocobalamin, ठीक है। ये जो साइनोकोबालामिन है इसका बड़ा रोल है, तो इसलिए याद रखिएगा इसको, काफी इंपॉर्टेंट भी है। फिर बात करते हैं फैट सॉल्युबल विटामिन की, तो चार होते हैं सिंपल साधारण ए डी ई के। ये चार विटामिन होते हैं which are soluble in fats. तो ये है पूरा क्लासिफिकेशन। आई होप ये क्लियर हो गया होगा आपको, बड़ा ही इजी वे में मैंने uh, बनाकर लाया है सारी चीजें। अब एक एक करके सारे विटामिन के बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम फैट सोल्यूबल विटामिन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज जो आपके दिमाग में आनी चाहिए फैट सोल्यूबल के, वो है आपका विटामिन ए, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है, जिसका नाम है retinol. Vitamin A is a collection of compounds जिनको आप रेटिनॉइड्स के नाम से जानते हैं। ये जो भी मैं टेबल आपको सारे विटामिन सबसे पहले मैं इसी फॉर्मेट में आपको बताने वाली हूँ, यानी कि उनका थोड़ा सा फीचर की नाम क्या है, कहाँ से आया ये वो, उसके बाद उसके सोर्सेस, फंक्शन एंड डेफिशिएंसी, यानी उनकी कमी से होने वाली बीमारियां, ठीक है। विटामिन ए रेटिनल के नाम से जाना जाता है। सोर्सेस की बात करें तो जितने भी आपके ऑयल्स होते हैं, सबसे पहली चीज वहां से आपको मिलता है fish liver oil, beef liver, आपका दूसरी चीज है, मिल्क है, बहुत सारी चीजें हैं। प्लांट बेस्ड और एनिमल बेस्ड सोर्सेस दोनों तरीके के पाए जाते हैं अगर हम विटामिन ए की बात करें, ठीक है। अब ये मैंने क्या बोल दिया, प्लांट बेस्ड, एनिमल बेस्ड, तो याद रखिएगा कि कुछ विटामिन ऐसे भी होते हैं जिनमें या तो सिर्फ एनिमल बेस्ड सोर्सेस होंगे या फिर प्लांट बेस्ड सोर्सेस हो सकते हैं। आपके जो एग्जाम है उसके अंदर इस तरीके का भी सवाल आ सकता है कि बताइए इनमें से कौन से विटामिन का सिर्फ और सिर्फ एनिमल बेस्ड सोर्स होता है, ठीक है। आपको कुछ विटामिन दे दिए जाएंगे तो you should know the answer correctly. तो ये है सारी की सारी चीजें, दोनों तरीके के सोर्सेज इसके अंदर पाए जाते हैं, plant and animal. Next function की अगर हम बात करें तो सबसे पहला जो फंक्शन है वो है विजन।
हमारी बॉडी के अंदर आँख होती है, ठीक है, आँख में रोड्स एंड कॉन्स पाए जाते हैं। ये क्या होंगे अब? रोड्स एंड कॉन्स आप कह सकते हो कि इनकी मदद से आपको कलर्स डिफ्रेंशिएशन करने में हेल्प मिलती है, आप देखने में भी मदद करते हैं ये रोड्स एंड कॉन्स आपकी बॉडी को। अब ये रोड्स एंड कॉन्स इन दोनों के अंदर क्या पाया जाता है? रेटिनल, यानी जो विटामिन ए होता है, है ना, याद रखिएगा। चलो इम्यून सिस्टम को थोड़ी सी मदद करते हैं आपके विटामिन ए। अब इसकी डेफिशिएंसी की बात कर लेते हैं कि इसकी वजह से क्या होगा। आपने रतौंधी का नाम जरूर सुना होगा, यही एक बीमारी है जो कि विटामिन ए की कमी से होती है। लॉस ऑफ नाइट विजन, यानी रात में दिखना पूरी तरीके से बंद हो जाता है, ये होता है अगर बॉडी में विटामिन ए की कमी हो रही है। ये हो गया। नेक्स्ट विटामिन की तरफ बढ़ते हैं, दैट इज डी, ठीक है। Vitamin D is known as calciferol, तो नाम याद रखना काफी जरूरी है, लिखते जाइएगा। कैल्सीफेरोल, ये जो कैल्सीफेरोल है ये दो तरीके का मिलता है आपको, नेचुरली अकरिंग है, है ना, आपको आराम से मिल जाता है। Vitamin D and vitamin D two, ये दो तरीके के पाए जाते हैं आपके कैल्सीफेरोल। नेक्स्ट सोर्सेस की बात करते हैं तो हम सब जानते हैं कि सूरज दादा एक बड़े ही बढ़िया, अ, सोर्स है। आपके घर वाले भी बोलते होंगे कि सुबह सुबह की धूप अच्छी होती है, इससे आपकी जो बोन्स होती हैं उनको थोड़ी ताकत मिल जाती है। तो यही चीज है कि जब आप धूप में बैठते हो तो यही इंपॉर्टेंट है, आपको वहाँ से विटामिन डी मिलता है, अब्जॉर्ब होता है, आपकी बोन को स्ट्रेंथ देता है, याद रखेगा, ठीक है। उसके बाद डाइट से आप ले सकते हैं जो फोर्टिफाइड फूड्स होते हैं, जैसे सप्लीमेंट्स हैं, इस तरीके से भी आप इनको अब्जॉर्ब कर सकते हैं आपकी बॉडी के अंदर। नेक्स्ट इसके फंक्शन की बात करें, सबसे पहला तो मैंने आपको बता ही दिया है आपकी हड्डियों को मजबूती के लिए इनका इस्तेमाल होता है। दूसरा है इम्यून सिस्टम, है ना, ये भी इम्यून सिस्टम को सपोर्ट करने का काम करते हैं। जो इंपॉर्टेंट है यहाँ पर सबसे ज्यादा वो है इनकी डेफिशिएंसी। सबसे पहली डेफिशिएंसी जो होती है वो है ऑस्टियोपोरोसिस, यानी हड्डियाँ बहुत ज्यादा कमजोर हो जाती है, फ्रेजाइल हो जाती है। नेक्स्ट ऑस्टियोमलेकिया, उसके बाद रिकेट्स हैं, इम्यून सिस्टम, ऑटो इम्यूनिटी का जो खतरा है वो बढ़ जाता है अगर ये जो है आपकी विटामिन डी की कमी हो रही है बॉडी के अंदर, ठीक है, क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, next is vitamin E which is known as tocopherol, ठीक है। इसकी जो मोस्ट कॉमन, अ, एक्टिव यूनिट है दैट इज अल्फा टोकोफेरोल, जो कि काफी यूज की जाती है। ये एक एंटी फर्टिलिटी विटामिन है, एंटी इनफर्टिलिटी विटामिन भी होता है, ठीक है जी। क्या, आ, क्या मतलब ये प्रेग्नेंट वुमेन में यूज किया जाता है। उसके बाद सोर्सेस की बात करें तो बेसिकली जो इसके सोर्सेज है वो प्लांट बेस्ड है, है ना।
Cereal, germ oil, vegetables, fruits, ये सब इसके बढ़िया एग्जाम्पल है। लेकिन अगर मैं बात करूं मीट, ये सारे के मतलब जो एनिमल बेस्ड सोर्सेस होते हैं वो काफी कम, उनके अंदर जो, अ, अ, विटामिन ई है वो काफी कम अमाउंट में पाया जाता है। और आप तो सभी लोग जानते हैं कि विटामिन ई के कैप्सूल्स भी आते हैं, तो सप्लीमेंट के फॉर्म में भी ये आप इसको ले सकते हैं। काम की बात करें, एंटीऑक्सीडेंट है, प्रॉपर्टीज की एंटीऑक्सीडेंट है। डेफिशिएंसी सबसे पहले कि ये हेल्दी ओवम को प्रोड्यूस करने में है ना मदद करता है। इसके बाद loss of motility of spermatozoa, अगर विटामिन ई की कमी हो रही है तो जो स्पर्म की मोटिलिटी होती है वो कहीं ना कहीं कम हो जाती है। नाम याद रखिएगा एंटी इनफर्टिलिटी विटामिन, ठीक है जी। इसके बाद हीमोलाइसिस ऑफ रेड सेल्स, यानी जो आपकी आरबीसीज होती हैं उनको, उनका जो टूटना है वो स्टार्ट हो जाता है, जल्दी जल्दी वो रप्चर होनी स्टार्ट हो जाती है, बनती है नहीं, रप्चर जल्दी हो रही है, तो इवेंचुअली क्या होगा कि अल्टीमेटली आपका जो, अ, ब्लड है उसके अंदर आरबीसी का जो काउंट है वो धीरे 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 कम हो जाएगा। इसी के साथ ही साथ मस्कुलर डिस्ट्रॉफी, ये कुछ इसकी डेफिशिएंसी डिसीजेस हैं विटामिन ई की। कंप्लीट हो गया है। Next and last is K, vitamin K, जिसको आप फाइलोक्विनोन के नाम से जानते हो। तीन तरीके के विटामिन के पाए जाते हैं, K one, K two and K three, ठीक है। कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे? साइड चेन की, आपकी जो, अ, साइड चेन होती है कार्बन की, उसके बेसिस पर। सबसे पहले याद रखिएगा कि जो के वन है that is known as phylloquinone, इसके अंदर 20 साइड चेन पाई जाती है कार्बन की, ठीक है, 20 कार्बन की साइड चेन पाई जाएगी। उसके बाद के टू की बात करेंगे which is known as menaquinone. Menaquinone के अंदर 30 कार्बन की साइड चेन पाई जाती है। और अगर मैं के थ्री यानी मेनाडायोन की बात करूं तो ये एक सिंथेटिक विटामिन है, ये नेचुरली अकरिंग नहीं है, ठीक है, इनको हमने ही बनाया है के थ्री को, ठीक है जी। तो ये हो गया आपके विटामिन के के टाइप्स। नेक्स्ट बात करते हैं सोर्सेस की, तो प्लांट एंड एनिमल दोनों बढ़िया सोर्सेस है विटामिन के के। प्लांट बेस्ड सोर्सेस की बात करेंगे तो बहुत सारी वेजिटेबल्स होती हैं, कॉलीफ्लावर, कैबेज, स्पिनच, सारे के सारे इसके बढ़िया एग्जाम्पल हैं। उसके बाद अगर मैं एनिमल बेस्ड की बात करूं तो डेयरी प्रोडक्ट बहुत सारे, चीज, मीट और इसी के साथ एग, मिल्क, ये सब बढ़िया एग्जाम्पल हैं आपके विटामिन के के सोर्सेस के, ठीक है। और अगर मैं इसके फंक्शन की बात करूं तो ये कोगुलेंट है। क्या मतलब है इसका? देखिए विटामिन के, के से बनता है कोगुलेशन, ऐसे आप याद कर सकते हो, ठीक है, कैसे बनता है कोगुलेशन, तो यहाँ से आप लर्न कर सकते हैं कि it is a type of coagulant. आपकी बॉडी के अंदर, अ, जो क्लोट्स बनते हैं, ब्लड क्लोट बनते हैं, उनको बनाने में ये हेल्प करता है, है ना। कोगुलेशन फैक्टर भी इसको कहा जाता है।
विटामिन के को। नेक्स्ट बात करते हैं इसकी डेफिशिएंसीज की। तो सबसे पहला है मैल अब्जॉर्प्शन ऑफ लिपिड। अगर विटामिन के बॉडी के अंदर कम हो रहा है तो लिपिड्स का जो मैल अब्जॉर्प्शन है वो कहीं ना कहीं स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद पोस्ट ट्रोमेटिक ब्लीडिंग, यानी कि ये मैंने अभी बताया आपको क्या है, ये कोगुलेशन फैक्टर है। अगर इसकी कमी हो जाएगी तो ब्लड क्लोट नहीं बनेगा और, अ, उससे क्या होगा, एक्सेसिव ब्लीडिंग होती रहेगी, होती रहेगी, क्योंकि कोई रोक टोक करने वाला नहीं होगा वहां पे, है ना। फिर उसके बाद इंटरनल ब्लीडिंग, ये भी वही चीज है, क्लोट बनना बहुत जरूरी होता है, ठीक है, लेकिन जगह भी उतनी इंपॉर्टेंट है। अगर ब्लड वेसल के अंदर बन जाए तो नुकसान है, बाहर बने तो कोई फा-, अ, मतलब कोई नुकसान नहीं है, फायदा ही फायदा, लेकिन अगर अंदर वो जगह हल्की सी चेंज हो जाएगी तो यही चीज है आपको परेशान करेंगी। तो यहाँ तक कंप्लीट होते हैं आपके फैट सोल्यूबल विटामिन्स। आगे बढ़ते हैं, वाटर सोल्यूबल विटामिन्स कौन-कौन से होते हैं, बी एंड सी, बी के टाइप्स एंड सी जो है आपका बड़ा ही सिंपल एस्कॉर्बिक एसिड। तो आगे बढ़ते हैं, सबसे पहला है B one which is known as thiamine. Thiamine के बहुत सारे रोल होते हैं। पहले सोर्सेस की बात कर ले तो सामने सोर्सेस हैं आपके, ये आप अपने आप भी लर्न कर सकते हो। और सोर्सेस आपको सिर्फ इसी फॉर्म में अगर आप अपने नोट्स बनाएंगे तो ज्यादा इजी रहेगा। आप लिखिए ऐसे ही एज इट इज नोट्स बना लीजिए, विटामिन का नाम, सोर्सेस क्या है, उसकी डेफिशिएंसी क्या है और उसी के साथ उसका फंक्शन क्या है, है ना। तो ये चीजें आपको लर्न करने में इजी हो जाएंगी। अगर मैं इसके सोर्सेस की बात करूं तो तीन भागों में ये डिवाइड होता है। रिच सोर्सेस, उसके बाद थोड़ा सा गुड सोर्सेस मतलब माइल्ड सोर्सेस जहां से ठीक ठाक मिल जाते हैं, और कुछ है फेयर सोर्सेस मतलब जहां से बहुत कम अमाउंट में मिलता है। अगर मैं रिच सोर्सेस की बात करूं तो जैसे आउटर कोटिंग्स ऑफ राइस है, है ना, वीट है, ईस्ट है, यहां से आपको मिलता है विटामिन बी वन बहुत ज्यादा अमाउंट में। गुड सोर्सेस की बात करेंगे तो जैसे आपकी दालें, सीरियल्स, ये ऑयल सीड, यहां से मिलता है आपको विटामिन बी वन। और अगर मैं फेयर सोर्सेस की बात करूं तो फेयर सोर्सेस में जैसे आपकी एनिमल बेस्ड, आ, जो चीजें हैं जैसे फिश, लीवर, मीट, ये सब हो जाता है इसका बी वन का। नेक्स्ट बात करेंगे इसके फंक्शन की, तो जो कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म होता है उसमें काफी हद तक हेल्प करता है बी वन। इससे होने वाली बड़ी फेमस बीमारी है बेरी बेरी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, कहीं भी आपसे सवाल में पूछा जा सकता है कि beriberi is caused by the deficiency of which vitamin, तो you should know the answer B one, that is thiamine, ठीक है। B B B one beri beri, ऐसे आप याद कर सकते हैं। वर्निक्स कोर्साकॉफ सिंड्रोम, जिसको आप सेरिब्रल बेरी बेरी भी कह सकते हैं, एंड पॉलीन्यूराइटिस, तो ये तीन तरीके की बीमारियां होती है जो कि बी वन यानी थायमीन की कमी से होगा, ठीक है। नेक्स्ट बी टू की बात करें which is known as riboflavin, इसके सोर्सेस होते हैं बहुत सारे, लेग्यूम्स, ग्रेन्स, आपकी वेजिटेबल, फ्रूट, सबसे मिलता है बी टू, ठीक है। और yeast, egg, milk, dairy products, इनसे भी बड़े अच्छे सोर्सेस हैं आपके बी टू के।
फंक्शन की अगर मैं बात करूं तो फंक्शन में बहुत सारे काम होते हैं। पहला है बॉडी की ग्रोथ में, आपकी जो बॉडी बढ़ रही है ना, है ना, आप इतने बड़े तो पैदा नहीं हुए होंगे, छोटे से पैदा हुए थे, धीरे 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 आपकी हाइट बढ़ी, आपकी बॉडी का वेट बढ़ा, ग्रोथ हुई, डेवलपमेंट हुई, तो इन सारी चीजों में हेल्प करता है बी टू यानी राइबोफ्लेविन। दूसरी चीज है आरबीसी की प्रोडक्शन में, रेड ब्लड सेल का जो प्रोडक्शन होता है जिसको आप हीमोपोइसिस के नाम से भी जानते हैं, हीमोपोइसिस, ठीक है, ये। और इसी के साथ प्रोटीन में, अ, जब मेटाबॉलिज्म होता है वहां से एनर्जी रिलीज होती है, तो याद रखिएगा ये एनर्जी रिलीजिंग है, सबसे पहला क्लासिफिकेशन। उसके बाद उसमें हेल्प करता है ये। नेक्स्ट डेफिशिएंसी की बात करें तो ग्लोसाइटिस है, कियोलिस है, उसके बाद एंगुलर स्टोमेटाइटिस, तो ये कुछ बीमारियां हैं जो विटामिन बी टू यानी राइबोफ्लेविन की डेफिशिएंसी से आपको देखने के लिए मिल सकती है। इनके बहुत सारे सप्लीमेंट के फॉर्म में भी आप इनको इनटेक कर सकते हैं, तो ये है। Next vitamin B three that is niacin. अब इसकी जो एक्टिव फॉर्म है वो है नियासिनामाइड, ठीक है, active form is niacinamide. Sources whole grains है, cereals, legumes, yeast, liver, fish oil, eggs, ये सब इसके, अ, सोर्सेस हैं। काम की बात करेंगे तो आपकी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में काफी हद तक बी थ्री हेल्प करता है, ठीक है। बॉडी में जब कोलेस्ट्रॉल लेवल, अ, मेंटेन रहेगा तो आपका जो सीरियस प्रॉब्लम है यानी कि जो आपकी हार्ट डिसीजेस होती हैं वो भी काफी हद तक कंट्रोल में रहती हैं। तो ये काम होता है बी थ्री यानी नियासिन का। इसके अगर मैं डेफिशिएंसी की बात करूं तो पेलाग्रा, इसकी बड़ी फेमस बीमारी है पेलाग्रा, ये होती है जब बी थ्री कमी हो जाती है बॉडी के अंदर। Next is B five that is pantothenic acid. Pantothenic acid के जो सोर्सेस हैं वो मोस्टली एनिमल बेस्ड सोर्सेस होते हैं, ठीक है, मोस्टली एनिमल बेस्ड, है ना। और इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि आपको पता होना चाहिए कौन से विटामिन के जो सोर्सेस हैं वो एनिमल बेस्ड होंगे, प्लांट बेस्ड होंगे या फिर दोनों हो सकते हैं। तो इसके जो सोर्सेस हैं basically those are animal based sources, ठीक है। एग, मिल्क, आपका मीट, लिवर, ये सारी की सारी चीजें क्या हैं, sources of vitamin B five. Function की बात करें तो बॉडी के अंदर कोएंजाइम ए का फॉर्मेशन करता है, ठीक है, कोएंजाइम ए। और कोएंजाइम एक ऐसा एंजाइम है, कोएंजाइम ए एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसका इस्तेमाल बहुत सारी साइकिल्स में होता है। For example TCA cycle that is tricarboxylic acidic <clears throat> चलो टीसीए आप समझ ही गए होंगे, ठीक है, यहाँ से होता है। For its role the synthesis of oxidation of fatty acid, fatty acid का जो बीटा ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है, उसमें भी यूज किया जाता है coenzyme A and oxidation of pyruvate in citric acid cycle, that is TCA cycle. Deficiency की बात करें तो पेंटोथेनिक एसिड की वजह से होता है गोपालन्स बर्निंग फुट सिंड्रोम, यानी सिंपली आप कह सकते हो बर्निंग फुट सिंड्रोम। इसमें क्या होगा, जैसे ही आपका जो पैर का नीचे वाला पोर्शन होता है, फुट जो होता है, वहां आपको ऐसा लगेगा कि बहुत ज्यादा जलन हो रही है, बहुत मतलब इंटेंस पेन, ठीक है, इतना ज्यादा जलन होती है, इतनी ज्यादा पेन होती है कि अगर हल्का सा पेपर भी कोई लगाएगा आपको लगेगा कोई जला रहा होगा, ठीक है। तो this is known as Gopalan's burning foot syndrome या फिर simply burning foot syndrome. Next जो विटामिन है वो है बी सिक्स यानी पायरिडॉक्सिन। पायरिडॉक्सिन के जो सोर्सेस है वो दोनों तरीके के हो सकते हैं, प्लांट एंड एनिमल बेस्ड। अगर मैं बात करूं प्लांट बेस्ड की तो ग्रेन्स, लेग्यूम्स, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स बहुत सारे हैं। इसके बाद बात करेंगे इसके एनिमल बेस्ड के, तो एनिमल बेस्ड में मिल्क, मीट, एग, ये बड़े अच्छे एग्जाम्पल होते हैं, सोर्सेस होते हैं विटामिन बी सिक्स के। आगे बढ़ते हैं, इसके फंक्शन की बात करें तो आपकी बॉडी के अंदर जो न्यूरोट्रांसमीटर का फॉर्मेशन होता है, है ना, न्यूरोट्रांसमीटर्स यानी जो केमिकल मैसेंजर्स होते हैं, chemical messengers, for example serotonin, dopamine, है ना, नॉर एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन, ये सारे के सारे न्यूरोट्रांसमीटर हैं, इनका काम होता है। एग्जाम्पल से समझे, आपको चोट लगी यहाँ पे, ठीक है, अब यही हाथ ऐसे नहीं जाएगा आपको ब्रेन को बताने कि भैया हमको चोट लग गई है, कुछ दो, रिएक्शन दो, दर्द हो रहा है मुझे, है ना, क्योंकि बॉडी के अंदर ही न्यूरोट्रांसमीटर्स प्रेजेंट होते हैं, छोटे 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 लॉन्गेस्ट नर्व होती हैं, ठीक है, इनके थ्रू क्या होगा कि बॉडी में ही इस जगह से यहाँ पर मैसेजेस पहुंच जाएंगे और वहां से वहां तक क्या जाएगा, रिएक्शन जाएगा, ठीक है, यहां से यहां तक मैसेज पहुंचा और यहां से यहां तक वापस रिएक्शन गया कि आपको हाथ हटाना है, है ना। अब ऐसा तो नहीं होगा कि आपने कुछ गर्म चीज से टच कर ली, उसके बाद आपने दिमाग को बताया, ठीक है, कि मैं वापस जा रहा हूँ, जल्दी जल्दी से मुझे बताओ कि रिएक्शन क्या देना, ऐसा नहीं होता है क्योंकि न्यूरोट्रांसमीटर्स प्रेजेंट होते हैं, है ना। नेक्स्ट आगे बात करते हैं इसके डेफिशिएंसी की, तो जो पेरिफेरल न्यूराइटिस या फिर हाइपोक्रोमिक माइक्रोसाइटिक अनीमिया, ठीक है, ये जो माइक्रोसाइटिक अनीमिया है इसमें क्या होगा, बॉडी में ब्लड की कमी इतनी ज्यादा हो जाती है, इतनी ज्यादा हो जाती है, एक्सेसिव लॉस ऑफ ब्लड आप कह सकते हो, ठीक है, ये होता है आपका इसकी डेफिशिएंसी से प्रॉब्लम्स। नेक्स्ट जो आपका विटामिन है दैट इज बी सेवन यानी बायोटिन, और इसको आप anti egg white injury factor के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, anti egg white injury factor which is known as sorry biotin, that is B seven.
सोर्सेज की बात कर लें तो सोर्सेज की अगर हम बात करें, होल सीरियल्स, व्हीट, राइस, ये सब बढ़िया एग्जाम्पल हैं। मीट, एग, लिवर बहुत बढ़िया एग्जाम्पल हैं। प्लांट एंड एनिमल दोनों बेस्ड सोर्सेज होते हैं विटामिन बी सेवन के। फंक्शन की बात करें तो फंक्शन, ये जो मेटाबोलाइजेशन का प्रोसेस होता है बॉडी के अंदर, फैट्स, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, ठीक है, तीन ही चीजें आप खाते हो, फैट्स खाते हो, कार्बोहाइड्रेट खाते हो या फिर प्रोटीन खाते हो, किसी भी फॉर्म में, इनका मेटाबोलाइजेशन में हेल्प करता है vitamin B seven, that is biotin, ठीक है। इसकी जो कमी से डेफिशिएंसी हो सकती है, सबसे पहले है एनीमिया। एनीमिया यानी बॉडी के अंदर अगर ब्लड की कमी हो रही है, that is known as anaemia. दूसरी जो प्रॉब्लम होने के चांसेस बढ़ सकते हैं, दैट इज डर्मेटाइटिस, यानी कि स्किन इन्फेक्शन एक तरीके का, ठीक है, एंड लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख खत्म हो जाती है अगर बी सेवन कम हो रहा है बॉडी के अंदर। नेक्स्ट जो विटामिन है that is B nine, second last है फॉलिक एसिड इसका नाम है। इसके जो सोर्सेस है लीफी वेजिटेबल, ठीक है, बहुत बढ़िया सोर्स है लीफी वेजिटेबल, मतलब रिच सोर्स है, ठीक है, याद रखिएगा। Whole grain, cereal, liver, kidney, egg, meat, ये सब बढ़िया एग्जाम्पल है विटामिन बी नाइन के। फंक्शन की बात करें तो आरबीसी का प्रोडक्शन, हीमोपोइसिस में हेल्प करता है बी नाइन, और इसी के साथ साथ डीएनए को बनाने में भी काफी हद तक हेल्प करता है, ठीक है। देन बात करेंगे इसके डेफिशिएंसी की, तो डेफिशिएंसी के अंदर मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, इसके अंदर क्या होगा कि जो आरबीसी का साइज होगा नॉर्मली ये होता है, एग्जाम्पल नॉर्मली ये होगा, लेकिन यहाँ पर आरबीसी का जो साइज होता है वो मेगा यानी बड़ा हो जाता है, है ना, और इसकी वजह से आप कह सकते हो कि अमाउंट कम हो रहा होगा लेकिन साइज बढ़ रहा है। जब साइज बढ़ेगा तो अमाउंट कम हो जाएगा, क्योंकि एक ही आरबीसी इतनी ज्यादा जगह ले लेगी, है ना, तो उसके हिसाब से उसका नंबर धीरे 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 कम हो जाएगा। ये होता है आपका मेगालोब्लास्टिक एनीमिया। तो ये है vitamin B nine. Next and last is vitamin B twelve which is known as cyanocobalamin. याद रखिएगा मोस्ट कॉम्प्लेक्स, मोस्ट कॉम्प्लेक्स। अब आ, इसके अंदर कोबाल्ट प्रेजेंट होता है। ये एक इकलौता ऐसा विटामिन है जिसके अंदर एलिमेंट प्रेजेंट होता है कोबाल्ट। कैसे याद रखेंगे? नाम याद कर लो, साइनोकोबालामिन, कोबल यानी कोबाल्ट, यहाँ से आप लर्न कर सकते हो, ठीक है। इसका फॉर्मूला आपके सामने है, बड़ा ही खतरनाक है। नेक्स्ट सोर्सेस की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ एनिमल बेस्ड सोर्सेस इसके होते हैं, एनिमल बेस्ड। ये एक ऐसा विटामिन है जिसका कोई प्लांट बेस्ड सोर्स नहीं होता है। तो अगर कोई वेजिटेरियन है वो कैसे कमी पूरी करेगा? दही खा के, ठीक है, लैक्टोबैसिलस, इसके अंदर विटामिन बी ट्वेल्व भर भर के पाया जाता है कर्ड के अंदर, ठीक है, कर्ड में।
तो याद रखिएगा सिर्फ एनिमल बेस्ड है। कर्ड भी एक एनिमल बेस्ड ही हुआ क्योंकि मिल्क से बना है, milk is also an animal based source, ठीक है। फंक्शन की बात करेंगे तो होमोसिस्टीन से मेथियोनिन का फॉर्मेशन करने में हेल्प करता है विटामिन बी ट्वेल्व एंड इसकी डेफिशिएंसी होती है परनीशियस एनीमिया, ठीक है। तो ये है सारे के सारे vitamins with their names, with their, uh, क्या उनके सोर्सेस हैं, with their function, with their deficiency diseases. I hope ये क्लियर हो गया होगा आपको, ठीक है। इसी के साथ साथ लास्ट जो विटामिन है वो है सी और इसका नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। इसके जो सोर्सेस हैं, सबसे पहले सिट्रस फ्रूट है, याद रखिएगा, लेकिन एक ऐसा सोर्स है, है ना, ब्लूबेरी, ये एक ऐसा सोर्स है जिसके अंदर भर भर के आपका विटामिन सी पाया जाता है। आंवला, lemon, guava, coriander, amaranth seeds, यानी कि जो भी सिट्रस फ्रूट है, जितने भी सिट्रस फ्रूट्स हैं आपके, सब खट्टे फ्रूट्स, सिट्रस यानी खट्टे फ्रूट्स जितने भी हैं सारे के सारे किसके एग्जाम्पल है, एस्कॉर्बिक एसिड के। फंक्शन की बात करेंगे तो आपकी बॉडी के अंदर बोन एंड टीथ को ये सपोर्ट प्रोवाइड करता है, इसी के साथ उनको थोड़ी सी और ज्यादा स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगा, उनको और मदद करता है सारी की सारी जो फंक्शन होते हैं उनको परफॉर्म करने में। इसके बाद एंटीऑक्सीडेंट है, ठीक है, it is an antioxidant and bile acid synthesis में हेल्प करता है। What is this bile acid? ये वही है जो कि आपके फैट को या फिर लिपिड को मेटाबोलाइज करने में हेल्प करता है। कहाँ सिक्रेट होगा, कहाँ बनेगा? लिवर में बनेगा, गॉल ब्लैडर से सिक्रेट होगा। अलग अलग है दोनों चीजें, याद रखिएगा। फॉर्मेशन होगा लिवर में, सिक्रेशन होगा गॉल ब्लैडर से, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं इसके डेफिशिएंसी की। तो डेफिशिएंसी के अंदर सबसे पहली चीज जो आएगी वो है स्कर्वे, ठीक है। स्कर्वे में बहुत सारी दिक्कतें आ जाती है, ब्लड मतलब जो आपके गम्स होते हैं वहां से, अ, ब्लड आने लगता है, बहुत सारी दिक्कत होती है स्कर्वी में। उसके बाद इन्फेंटाइल यानी बच्चों में भी ये प्रॉब्लम देखी जा सकती है। हिमोरेज टेंडेंसी, ब्लड, यही मैं बोल रही हूँ कि गम से जो आपके गम्स होते हैं, है ना, टीथ गम्स जो होते हैं वहां से ब्लड आने लग जा, लग जाता है, इंटरनल हिमोरेज, ठीक है जी। The gum become painful, swollen and spongy, ये प्रॉब्लम देखी जाती है जब किसी को भी स्कर्वी की प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो चलिए इसके साथ ही हमने कंप्लीट कर लिया है अपना विटामिन। हल्का सा लंबा गया है क्योंकि इतने सारे विटामिन है, उनके बारे में जानना थोड़ी सी लंबी लेंदी तो हो ही जाएगी वीडियो। तो आई होप ये क्लियर हो गया होगा आपको। और अगर आपको एज इट इज इसके नोट्स चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पर भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आपको लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, सारी की सारी लिंक्स हैं, वहां पर ज्वाइन कर लीजिए। Pharmacy India के जो दूसरे प्लेटफॉर्म्स है, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, यूट्यूब तो है ही, व्हाट्सएप जरूर ज्वाइन करिएगा। उसको ज्वाइन करने के लिए आपको पी इंडिया लिख कर कैपिटल लेटर में सेंड कर देना है, आपको सारी इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम भेज दी जाएगी, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned with Pharmacy India. Thank you and take care.